आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज बात करेंगे Liver, Kidney और लंग्स के रेमिडिएशन के लिए। इसमें इस्तेमाल होने वाले गुणकारी पेरिनियल एक प्लांट की, जो कि verbenaceae फैमिली का ये प्लांट है और इसको Clerodendron infortunatum, चाहे आप इसको Clerodendron कहिए या हिल ग्लोरी बोवर कहिए, भांट कहिए, भानिया कहिए, घेंटू कहिए, ये वंडरफुल प्लांट है जो कि Liver, Kidney और लंग्स के रेमिडिएशन में कार्य करता है। विशेष गुणकारी ये प्लांट है, अपनी इम्यूनोमॉड्यूलेटरी एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी के लिए जाने जाते हैं। इसके फ्लावर्स को आप इकट्ठा करके पाउडर बना के रख सकते हैं। रात को पाँच ग्राम इन फ्लावर्स को आप भिगा दीजिए और सुबह-सुबह इसका आप सेवन कर लीजिए। धीरे-धीरे देखेंगे कि रक्त पित्त से संबंधित जो disoders हैं वो दूर हो जाते हैं। ख़ास तौर से देखा ये जाता है कफ और वात के शमन के लिए तो रामबाण औषधि का कार्य करता ही है। कई बार हेयर केयर के लिए भी इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, बालों में फंगल इन्फेक्शन हो जाते हैं या लाइसिस की समस्या हो जाती है या बालों की डेंसिटी कम हो जाती है, बाल टूटने लग जाते हैं या समय से पहले बाल सफ़ेद हो जाते हैं। उसके निराकरण के लिए आप ये एपिकल पोर्शन जो ऊपर का देख रहे हैं, फ्लावर्स के साथ इन पत्थरों को इकट्ठा करके काढ़ा बनाकर ठंडा करके बालों को धो लीजिए, या फिर आप क्या कर सकते हैं, इन पत्तों को पीसकर बालों में लगा लीजिए, बालों की हर प्रकार की समस्या दूर हो जाती है। मित्रों, कई बार एंटीबायोटिक्स या पेन किलर के ज़्यादा सेवन करने के बाद भूख नहीं लगती है, भूख ख़त्म हो जाती है, अपच की समस्या रहती है, पेट में गैस बन जाती है, अल्सर की भी समस्या हो जाती है। ऐसी समस्याओं के निराकरण के लिए इन पत्रों का स्वरस पाँच से दस एम एल शहद मिलाकर आप पीजिए दिन में एक से दो बार। आप देखेंगे कि ये समस्या फिर दोबारा नहीं होती है। एक सप्ताह के अंदर आप पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। Liver डिटॉक्स का ये कार्य करता है। मित्रों, इनके जो पत्र होते हैं और ये एपिकल पोर्शन जो आप देख रहे हैं, इसका पेस्ट बनाकर अगर आप ट्यूमर पेशेंट के ट्यूमरस ग्रोथ के ऊपर भी लगाएंगे तो उनको भी ये ठीक कर देता है, पीड़ा का शमन करता है। धीरे-धीरे इसका आप साथ-साथ स्वरस का भी सेवन करते रहिए तो ट्यूमर के पेशेंट में चमत्कारी लाभ होता है और धीरे-धीरे ये प्रकृति दोबारा बनने की जो प्रकृति है या फिर आगे बढ़ने की जो प्रकृति है वो बिल्कुल बंद हो जाती है। ट्यूमर के पेशेंट को विशेष लाभ होता है। इसके अंदर जो पाए जाने वाला जो घटक है क्लीरोस्टेरॉल, ये मुख्य रूप से एंटी ट्यूमर एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इसके अलावा इसमें क्लीरोडोन और क्लीरोडियोल भी पाए जाते हैं जो wonderful antioxidant, anti cancerous activity अपनी शो करते हैं। पेट में अगर कीड़े हैं तो इसके पत्र का सुरस पीते रहिए। कई बार अनकंट्रोल्ड पित्त की समस्या हो जाती है जिसके कारण बाद में गॉल ब्लैडर स्टोन बनने की संभावना रहती है। तो अनकंट्रोल्ड पित्त के शमन के लिए ये प्लांट आप काढ़ा बनाकर, सुरस बनाकर जैसे भी आप ले सकिए उसको आप लीजिए, आप उसका सेवन कीजिए। ये पित्त को कंट्रोल करते हुए आपके दोबारा और ज़्यादा ना बने उसको कंट्रोल करने के लिए कोलागोग का भी कार्य करता है। वंडरफुल ये प्लांट है। कफ, वात और पित्त तीनों के समन में बहुत अच्छा कार्य करता है। मुख्यतः कफ और वात पे इसका कार्य ज़्यादा होता है। कई बार गलगंड की समस्या हो जाती है तो गलगंड के पेशेंट को आप क्या कर सकते हैं, इन पत्थरों की, फूलों की पुलटिस बना के बांध दीजिए और साथ ही साथ स्वरस भी पीते रहिए। स्वरस किसका पीना है? पत्थरों का, कोमल पत्थरों का, फूलों का स्वरस आपको पीना चाहिए। तो आपने देखा स्किन केयर के लिए, हेयर केयर के लिए, लीवर रेमिडिएशन के लिए, किडनी रेमिडिएशन के लिए क्या होता है कि पोलीयूरिया की समस्या हो जाती है, बार बार पेशाब का आना या फिर पूर्णतः पेशाब का ना आना। क्या होता है कि पूरी तरह से ब्लेडर है वो खाली नहीं हो पाता है, तो उसके कारण बार बार पेशाब जाना पड़ता है। तो ये जो समस्या होती है या तो वीकनेस के कारण होती है या मिनरल्स के डिसबैलेंस के कारण होती है या फिर यूरिनरी सिस्टम है उसमें कोई कैलिकुलाई की समस्या होती है उसके कारण भी हो जाती है। तो तीनों प्रकार की अगर ये समस्याएं हैं उसका भी ये निराकरण करती है। किसी भी प्रकार की अगर कैलिकुलाई है, स्टोन है, उसको ये दूर करती है और दोबारा बनने की प्रक्रिया को भी रोकती है। मित्रों, मार्च के महीने से लेकर जुलाई अगस्त तक आसानी से रोड साइड देखने को मिलता है। आप इसको आसानी से पहचान सकते हैं, जान सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इस प्लांट का भी कंजर्वेशन करने की आवश्यकता है। धीरे धीरे ये प्लांट भी अब कम होने लगा है, नहीं मिलता है। तो आप इसको अपने गमलों में लगा सकते हैं। गमलों में लगाकर आप इसको कंजर्व कर सकते हैं। वैसे तो औषधीय गुणों के लिए जो प्लांट लिए जाते हैं वो पॉल्यूटेंट मुक्त होने चाहिए, पॉल्यूटेंट फ्री होने चाहिए। ऐसी जगह से आप कलेक्ट करें, क्योंकि ये जो पत्र होते हैं ये भी एयर से हैवी मेटल्स का अवशोषण कर लेते हैं और बाद में यही हैवी मेटल्स इनके मेटाबोलाइट्स में कम्प्लेक्स बनाकर हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं। तो मेरा तो सबमिशन होगा कि आप ऑर्गेनिकली कल्टीवेटेड क्षेत्र से लीजिए या फिर आप ऐसे स्थान से लीजिए जहाँ पे पॉल्यूशन मिनिमम हो। साथियों, स्किन की problem, scabies, pruritus, irritation, redness, inflammation, lice, hair fall, venereal diseases, liver and kidney problems, bronchitis, इन सब के निराकरण के लिए आप इसको इस्तेमाल कीजिए। वंडरफुल प्लांट है, इजीली अवेलेबल हो जाता है, लेकिन हमें गुणों के अभाव में हम इन प्लांट के औषधीय गुण ना जानने के कारण इनको यूज़ नहीं कर पाते हैं। एंटीबायोटिक्स के रेजिस्टेंस से बचने के लिए, उनके साइड इफ़ेक्ट से बचने के लिए एनाल्जेसिक का भी ये प्लांट कार्य करता है। आप सभी को आग्रह यही है कि इस प्लांट को जानिए, पहचानिए। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि आपको डेली हेल्थ अपडेट मिलते रहें। प्रणाम।